स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। आज हम हिन्दी व्याकरण से टॉपिक लेके आए हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। फर्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, व्याकरण किसे कहते हैं? तो आंसर लिखिए, व्याकरण उस शास्त्र को कहते हैं जिसके पढ़ने से मनुष्य शुद्ध शुद्ध बोलना और लिखना सीखता है, उसे व्याकरण कहते हैं। ये व्याकरण का महत्वपूर्ण टॉपिक है जो कि हर एक बच्चे को इसकी जानकारी नहीं होती है। तो इसी तरह से आप लिखने का प्रयास करेंगे तो आपको याद हो जाएगा, व्याकरण उस शास्त्र को कहते हैं जिसके पढ़ने से मनुष्य शुद्ध शुद्ध बोलना और लिखना सीखता है। उसके बाद देखिए व्याकरण के भेद कितने हैं, तो व्याकरण के पांच भेद हैं। कौन कौन से भेद हैं आप देखिए। फर्स्ट में आप देखेंगे वर्ण विचार, और दूसरा भेद कौन सा है जल्दी से बताइए। तो दूसरा भेद आपका कौन सा हो सकता है? शब्द विचार। आप जान रहे हैं? जी हाँ, आप जान रहे हैं। और तीसरा क्या होगा? वाक्य विचार होगा। और चौथा कौन सा होगा जल्दी से बता सकते हैं तो बताइए जल्दी से। आपका चिन्ह विचार होगा। और पांचवा कौन सा भेद है तो वो आपका छंद विचार है। इसी तरह से आप याद भी है तो याद भी कर लीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, आपके पास क्या है कि भाषा किसे कहते हैं। भाषा किसे कहते हैं तो ये रहा आपका परिभाषा लिखिए, जिसके द्वारा मनुष्य अपने मन के भावों को लिखकर या बोलकर दूसरों पर प्रकट करता है उसे हम भाषा कहते हैं। तो ये आपको सरल ढंग से आपको बता रहे हैं, इसे आप कॉपी में नोट कीजिए। अब उसके बाद हम क्वेश्चन क्या लेके आएंगे, जल्दी से इसको लिखिए पहले। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा के कितने रूप हैं? भाषा के तीन रूप होते हैं। आप तो दो ही रूप पढ़े हैं, लेकिन हम आपको विस्तार रूप से तीन रूप के बारे में पढ़ाएंगे। तो भाषा के तीन रूप हैं, कौन कौन से रूप हैं? पहला मौखिक भाषा, दूसरा आपका लिखित भाषा, तीसरा भाषा क्या है वो जान रहे हैं। तो तीसरा भाषा सांकेतिक भाषा है, जिसको हम संकेत के द्वारा बताते हैं। मौखिक भाषा मुंह से बताते हैं और लिखित भाषा को लिखकर हम बताते हैं। तो इस तरह से भाषा के तीन रूप होते हैं प्यारे बच्चों, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला किसे कहते हैं? इसका आंसर क्या आप जान रहे हैं? हाँ, आप जान रहे हैं। तो लिखिए, वर्णों के समुदाय को वर्णमाला कहते हैं। तो ये आपको अच्छी तरह से याद हो गया होगा। अगर एक बार याद नहीं है तो दो बार देखिए, आपको याद आ जाएगा। प्रश्न नेक्स्ट है, वाक्य किसे कहते हैं? तो आंसर इसका जान रहे हैं, वाक्य किसे कहते हैं? तो आंसर लिखिए, शब्दों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। याद हो गया, सात शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि संधि किसे कहते हैं? तो संधि जान रहे हैं किसे कहते हैं? तो दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने स्टडी को बरकरार जारी रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, वर्ण किसे कहते हैं? आप बता सकते हैं कि वर्ण किसे कहते हैं? हाँ, आप बता सकते हैं। तो ये रहा आपका आंसर। वर्ण वह मूल ध्वनि है जिसका खंड या टुकड़ा न किया जा सके, उसे हम वर्ण कहते हैं। तो ये आपका आंसर बहुत सरल ढंग से आपको बता रहे हैं, इसे आप कॉपी में नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण के कितने भेद हैं? आप जान रहे हैं? हाँ, आप जान रहे हैं, वर्ण के दो भेद होते हैं। कौन कौन से? स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। ये आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। Thank you for watching my video. Please like, share, comment and subscribe my channel to get more videos.